बच्चों, मैं सांक आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Shashank Study Circle में। तो आज हम फिर से प्रेजेंट हैं क्लास एट btbc के एक और वीडियो के साथ, जिसमें कि आज हम Exercise 6.2 का solution इस वीडियो में करेंगे। सो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो और हाँ, यदि आपने इसकी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक देखने को मिल जाएगी, वहाँ पर जाके आप सारी पिछली वीडियो देख सकते हैं। तो वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें और वीडियो को उन तक शेयर करें जिनको इस वीडियो की ज़रूरत है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए, तो यहाँ पर कहता है बुआ सबसे पहला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से प्रत्येक संख्या का घनमूल अभाज्य गुणनखंड विधि से क्या करना है, ज्ञात करना है। 125 है बुआ, अगर 125 का आप निकाल, देखिए अभाज्य गुणनखंड विधि यानी आपको साइड से एक पहले एक पेपर ले लीजिएगा। 125 को यदि आप इस प्रकार से तोड़ें तो 5 बार में लगाएंगे 25, फिर 5 बार में 5, यानी 5 का घनमूल निकालना है। तो आप ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, यानी 3 के रूप में आना चाहिए। तो हो जाएगा वो 5 गुने 5 गुने 5, ठीक है जी। चलिए हो गया, तो इसको इस प्रकार लिख लेंगे, 5 का क्यू, तो क्यू से ये पूरा खत्म, तो कितना आंसर 5, ठीक है जी। यानी 125 का घनमूल कितना होता है, 5 होता है, ठीक है। सात सौ उनतीस दिया तो सात सौ उनतीस को दे दिया आप लिखिएगा तो 9 गुने 9 गुने 9 के रूप में तोड़ेगा, ठीक है जी। हमने डायरेक्ट लिख दिया है, आप तोड़िएगा तो आपको इतना ही रूप में आएगा, ठीक है। 9 का क्यू, क्यू से ये पूरा खत्म, मतलब 9 आ गया जी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 512 कहता है, तो 512 को यदि आप तोड़िएगा तो 8 गुने 8 गुने 8, यदि आपने हमारा क्यू चार्ट वाला देखा है तो आप उससे भी बना सकते हैं, ठीक है। वीडियो के एंड में हम वो डाल देंगे, आप उसको कॉपी पे लिख लीजिएगा, ठीक है। 8 का क्यू से क्यू खत्म, तो कितना आ जाएगा 8, यही हमारा आंसर हो जाएगा जी। इसी प्रकार तेरह सौ इकतीस, तेरह सौ इकतीस किसका होता है बउआ, 11 का क्यू होता है, यानी 11 को 3 बार गुना के रूप में लिखते हैं, 1331 आता है। क्यू से ये पूरा खत्म, तो आंसर कितना बउआ 11, ठीक है। उसी प्रकार अंठावन सौ बत्तीस, तो अंठावन सौ देखिए डायरेक्ट 18 का क्यू होता है, कितना का होता है, क्यू होता है 18 का, क्यू से ये पूरा खत्म तो 18 आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा बयालीस एक सौ, बयालीस अठारह पचहत्तर दिया है बउआ, ये किसका है बउआ, ये होता है बउआ 75 का, 75 गुने 75 गुने 75, ठीक है जी। चलिए तो हो जाएगा 75 का क्यू, ठीक है जी, क्यू से पूरा खत्म मतलब 75। या आप चाहें तो बयालीस अठारह पचहत्तर को यदि आप निकाल के भी देखिएगा इस प्रकार, देखिए बयालीस अठारह पचहत्तर, पाँच बार में लगाइए, यहाँ जाएगा 8, यहाँ जाएगा छत्तीस पचहत्तर, ठीक है, यानी पाँच हो गया इकतालीस आठ सौ पचहत्तर। चलिए इसके बाद फिर पाँच में लगाइए, सोलह सोलह हो जाएगा, सोलह पचासी छत्तीस और पचपन, ठीक है जी। फिर पाँच बार में लगाएंगे तो इकतीस सौ पचपन, फिर पाँच बार में लगाइए छः सौ हो जाएगा यहाँ पे छः सौ इकतीस, ठीक है जी। इसी प्रकार फिर आप लगाते जाइएगा तो आपको क्या है लगता जाएगा, ठीक है। छः सौ इकतीस यहाँ पर नहीं होना चाहिए, पाँच बार लगाएं इकतीस सौ पचपन, पाँच छः तीस हो जाएगा जी, पाँच पाँच छः सौ छः सौ ग्यारह नहीं एक आ जाएगा ना, एक पाँच छः तिया एक पाँच तिया पंद्रह, ठीक है, पाँच एक, हाँ छः सौ इकतीस। फिर लगाइएगा वो तो इसी फॉर्म में आता जाएगा, यानी पचहत्तर का क्यूब कितना होता है बयालीस अठारह पचहत्तर होता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा पंद्रह चौहत्तर चौंसठ, ठीक है। ये यहाँ थोड़ा गलत हो गया था क्योंकि हम लोग करके देखते हैं ना सब चीज़ तब आपको बताते हैं। चलिए तो पंद्रह चौहत्तर चौंसठ, ठीक है जी, दो बार में लगाइएगा तो आपका आ जाएगा यहाँ पे अठहत्तर सात सौ बत्तीस, ठीक है जी। फिर लगाइए, इसको चाहें तो आप लगा सकते हैं दो बार में, उनचालीस तीन सौ छियासठ, ठीक है जी। फिर दो बार में लगाइए तो उन्नीस छः सौ तिरासी, ठीक है। फिर लगाइए, अब दो बार में तो लगे नहीं क्योंकि तीन तो तीन बार में लग जाएगा, पैंसठ सौ इकसठ, ठीक है जी। फिर तीन बार में लगाइए तो यहाँ पर हो जाएगा इक्कीस सौ सतासी, तीन बार में फिर लगाइए तो सात सौ उनतीस, फिर तीन बार में लगा सकते हैं दो सौ तैंतालीस, ठीक है जी। फिर तीन बार में लगाइए तो इक्यासी, फिर तीन बार में लगाइए तो सत्ताईस, फिर तीन बार में लगाइए तो नौ, फिर तीन बार में लगाइए तो तीन। मतलब इस हिसाब से देखें तो दो कितना बार आया है, एक दो तीन बार, यानी दो आया है तीन बार, तीन कितनी बार आया है, एक दो तीन, जोड़ा ही लगा के लिखते हैं तीन का क्यू, ठीक है जी। यहाँ तक तो हो गया तीन। अब देखते हैं एक दो तीन, यानी तीन आया है नौ गो, तो तीन तीन और तीन, तो इसका घनमूल निकालना है बउआ, तो दो एक निकलेगा, एक तीन एक तीन एक तीन, तो हो गया दो तिया छः, छः तिया अठारह, अठारह तिया चौवन, ठीक है जी। तो यानी हो गया पंद्रह चौहत्तर चौंसठ का कितना, यानी चौवन, यही आपका आंसर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट है हमारा चौहत्तर जीरो अट्ठासी, कितना है चौहत्तर जीरो अट्ठासी है, तो इसको देखते हैं हम लोग, चौहत्तर जीरो अट्ठासी, ठीक है जी। दो बार में लगाएं तो सैंतीस जीरो चौवालीस, ठीक है। फिर लगाते हैं हम लोग दो बार में, यहाँ पे लग जाएगा आपका अट्ठारह एक सौ पचासी बाईस, दो बार में लगाएंगे तो हो जाएगा बानवे इकसठ, फिर लगाएंगे दो बार में लगेगा नहीं, तीन बार में लगाएं तो आ जाएगा तीन हज़ार सतासी, फिर तीन बार में लगाएं एक हज़ार उनतीस, ठीक है जी, एक हज़ार उनतीस तो अब किसी से कट नहीं रहा है। उसके बाद चाहे तो लगा सकते हैं सात बार में एक सौ सैंतालीस बार में करता है जी, फिर लगाएं तो तीन बार में लगाएं तो उनचास, फिर सात बार में लगाएं तो सात होता है। मतलब इस हिसाब से देखें दो आया है तीन बार, ठीक है जी, तीन कितनी बार आया है, एक दो तीन बार आया है, ठीक है, सात एक दो तीन बार, सात भी तीन बार आया। इसको घनमूल निकालना है जी, तो सब में से एक एक निकलेगा, यानी एक बार दो निकलेगा, एक बार तीन निकलेगा, एक बार सात निकलेगा, है ना। दो तिया छः, छः सते बयालीस, मतलब इसका आ जाएगा हमारा बयालीस, यही हमारा आंसर हो गया। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे दिया हुआ है पचहत्तर सत्रह छप्पन सोलह, ठीक है जी, हम चाहे तो यहाँ पे भी कर सकते हैं, बट चलिए थोड़ा सा साइड में ही कर लेते हैं, ठीक है। पंद्रह दिया है, सॉरी सत्रह छप्पन जी सोलह, सत्रह छप्पन सोलह दिया है, दो बार में लगाएंगे तो आ जाएगा सतासी आठ जी, सतासी ज़ीरो आठ सौ आठ, ठीक है जी। फिर दो बार में लगाएं क्योंकि छः अंक है तो यहाँ भी छः अंक आया है, दो बार में फिर लगाएं तो आ जाएगा तैंतालीस नौ सौ चार, सॉरी यहाँ पे ये नहीं होगा, सतासी आठ सौ आठ, फिर दो बार में तैंतालीस नौ सौ चार, फिर दो बार में लगाएं तो इक्कीस नौ सौ बत्तीस, ठीक है जी। फिर दो बार में लगाएं तो आ जाएगा दस नौ सौ छिहत्तर, दो बार में लगाइए तो चौवन अट्ठासी आएगा, फिर दो बार में लगाइए तो सत्ताईस चौवालीस, दो बार में लगाइए तेरह सौ बहत्तर, फिर दो बार में लगाइए छः सौ छियासी, दो बार में लगाइए तीन सौ तैंतालीस। अब दो से नहीं कटेगा, सात से कटेगा, तो सात उनचास, सात का सात, मतलब इस हिसाब से देखें तो दो कितनी बार आया है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, दो नौ बार आया है, मतलब तीन तीन के फॉर्म में लिखते हैं ताकि हमको निकालने में आसानी हो। और सात तीन गो आया है, मतलब ये हो गया। अब इसका घनमूल टाइप में अगर निकालना चाहें तो एक इससे दो निकलेगा, एक इससे दो निकलेगा, एक इससे दो निकलेगा, एक सात निकलेगा, हो गया दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ सते छप्पन, यानी सत्रह छप्पन सोलह का आ जाएगा छप्पन आंसर जी। फिर यहाँ पे हमारा है उनचालीस नौ सौ सैंतीस, तो सॉरी पैंतीस नौ सौ सैंतीस का अगर आप निकालिए तो ये करता है आपका आ, शायद तीन पाँच आठ आठ नौ सत्रह तीन बीस सात सत्ताईस, मतलब तीन से कटेगा तो तीन बार में हो जाएगा जी ग्यारह नौ सौ चौहत्तर, ठीक है जी।
ग्यारह नौ सौ नौ सौ उन्यासी, चौहत्तर दो हो गया। फिर देखिए तीन बार में लगाइएगा तो आ जाएगा उनचालीस तिरानवे, ठीक है जी। फिर तीन बार में लगाइए तो आ जाएगा आपका तेरह सौ इकतीस, ठीक है जी। ग्यारह बार में एक सौ इक्कीस, ग्यारह बार में ग्यारह, मतलब देखें तो तीन आया है तीन बार, ग्यारह आया है तीन बार, इसका घनमूल निकाल दीजिए तो मतलब एक तीन निकलेगा एक ग्यारह निकलेगा, मतलब ग्यारह तिया तैंतीस, तो इसका आंसर हो जाएगा तेईस, यही आपका आंसर हो गया जी। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर वन। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू को, और हाँ वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें। चलिए क्वेश्चन नंबर दो हमारा कहता है निम्नलिखित में से प्रत्येक संख्या के लिए वह छोटी छोटी संख्या ज्ञात कीजिए, इस प्रकार से प्राप्त पूर्ण घन संख्या का घनमूल भी ज्ञात करें, यानी वैसी संख्या क्या गुना किया जाए ताकि ये जो संख्या है वो क्या हो, पूर्णतः घनमूल बन जाए। ऐसी चीज़ें आपने Exercise 5.2 में ही पढ़ी है। चलिए, यानी कोई संख्या होगा जिसके कारण ये घनमूल नहीं बन पा रहा, वो संख्या आपको ज्ञात करनी है। चलिए 320 का हम दे, देखते हैं वो, तो 320 का यदि करें तो दो बार में 160, दो बार में 80, दो बार में 40, दो बार में 20, दो बार में 10, दो बार में 5, ठीक है जी। यहाँ पे देखें तो तीन दो आया है, तीन दो यहाँ पे आया है, लेकिन पाँच सिंगल रह रहा है, तो साथ में यदि हम दो पाँच और मल्टीप्लाई कर दें तो ये संख्या जो है वो हो जाएगी, तो मतलब पाँच गुने पाँच हमको गुना करना पड़ेगा, यानी आंसर आ गया हमारा पच्चीस आ गया, ठीक है जी। चलिए तो इसमें देखिए एक प्रश्न और आपको कहता है कि यानी इस जब आ जाएगा ये शेष तो कहता है इस प्रकार से प्राप्त पूर्ण घन संख्या का घनमूल भी आपको ज्ञात करना है। चलिए तो यदि दो पाँच इसमें जोड़ देते हैं तो ये तीन पाँच हो जाएगा, तो नया घन, नया घनमूल, ठीक है, नया घनमूल बराबर देखिए इस तीन से एक दो निकलेगा, इससे फिर एक दो निकलेगा और नीचे वाले से पाँच निकलेगा, तो आंसर कितना हो जाएगा बीस। तो आपका आंसर हो गया बुआ पच्चीस कॉमा बीस, ही आपका आंसर। इसका देखें बुआ तेरह, तेरह बावन है, तो तेरह सौ बावन का यदि आप निकालें दो बार में छः सौ छिहत्तर, दो बार में आ जाएगा तीन सौ अड़तीस, दो बार में एक सौ चौरानवे, फिर दो बार में संतानवे, ठीक है जी। तो यहाँ पर ये हो रहा है तेरह सौ बावन छः सौ छिहत्तर हो गया जी, तेरह सौ बावन दो बार में तीन सौ अड़तीस यानी हो गया, दो बार में एक सौ चौरानवे, दो बार में हो जाएगा एक देखेंगे तो आंसर नहीं आ रहा है हमारा, लेकिन यदि हम यहाँ पे काम करें तेरह बार का लगा के देखें, ठीक है, तो यहाँ हो जाएगा हमारा छब्बीस, फिर दो बार में लगाइएगा तो आ जाएगा तेरह, ठीक है जी। चलिए तो यहाँ हो जाएगा, इस हिसाब से देखें तो हमारा हो जाता है दो तीन बार आया है, लेकिन तेरह जो है हमारा वो दो बार आया है, मतलब कि यहाँ पे हमारा घट रहा है एक और तेरह, तो आंसर हमारा हो गया तेरह, यानी तेरह चाहिए। और उसके बाद यदि तीन बार तेरह आ जाता है तो कितना हो जाएगा वर्ग घन, नया घनमूल, तो लिखेंगे नया घनमूल बराबर दो गुना तेरह मतलब छब्बीस, ठीक है जी। तो हमारा आंसर हो गया टोटल कितना, तेरह कॉमा छब्बीस, ये हमारा आंसर हो गया है। इसको थोड़ा सा सुधार लीजिएगा आप लोग। तीसरा देखते हैं हम लोग, ठीक है जी। तीसरा हमारे सामने प्रश्न है दो सौ तैंतालीस, ठीक है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आप चाहें तो खुद भी बना सकते हैं इसको। दो सौ तैंतालीस को यदि हम लिखना चाहें तोड़कर, दो सौ तैंतालीस को तीन बार में इक्यासी, तीन बार में सत्ताईस, तीन बार में नौ, तीन बार में तीन। अब देखिए तीन कितनी बार मर्तबा आया है, पाँच मर्तबा आया है, तो मतलब हमको तीन घट रहा है, ठीक है। मतलब शेष जो है, शेष संख्या कितनी, तीन। नया घनमूल क्या हो जाएगा बउआ, नया घनमूल, तब तीन गो यानी छः गो तीन हो जाएगा ना, मतलब तीन गुना तीन मतलब नौ। तो टोटल आंसर कितना हो गया, तीन शेष घट रहा था और नया वर्गमूल नौ आंसर। वही छः सौ पचहत्तर को देखें बउआ, छः सौ पचहत्तर को लगाएं पाँच बार में तो एक सौ पैंतीस, पाँच बार में सत्ताईस, तीन बार में नौ, तीन बार में तीन। तो देखिए पाँच आया है दो बार, तीन आया है तीन बार, तो शेष जो हमारा संख्या हो जाएगा, शेष संख्या पाँच आएगा, क्योंकि पाँच एक हो जाएगा तो ये घनमूल बन जाएगा। तो नया घनमूल क्या हो जाएगा बउआ, नया जो हमारा घनमूल हो जाएगा वो हमारा क्या, तीन पाँच हो गया, मतलब एक पाँच निकलेगा एक तीन निकलेगा, तो मतलब पंद्रह हो जाएगा। तो हो जाएगा हमारा टोटल आंसर पाँच कौमा पंद्रह, ठीक है जी। देखते हैं नेक्स्ट नंबर हमारा है चार सौ बत्तीस। चार सौ बत्तीस को हम देखें तो चार सौ बत्तीस दो बार में दो सौ सोलह, दो बार में एक सौ आठ, दो बार में चौवन, दो बार में सत्ताईस, फिर तीन बार में नौ, तीन बार में तीन। देखिए तीन तीन बार आया है, दो भी आया है तीन बार, लेकिन एक दो फालतू है, मतलब शेष जो हमारा संख्या हो जाएगा दो गुने दो मतलब चार, यानी चार हो गया। नया घनमूल क्या हो जाएगा जी, नया घनमूल देखिए तीन दो यहाँ तो एक दो निकलेगा, फिर तीन दो यहाँ हो जाएगा, इन दोनों को मिला तो एक दो निकलेगा, फिर ये तीन है तो मतलब एक तीन निकलेगा तो हो जाएगा दो दूनी चार, चार तिया बारह, ठीक है। तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा चार कौमा बारह ही हमारा आंसर हो गया। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर दो। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ही हम लोग तीन को। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन कहता है कि किस संख्या से भाग दें कि ये घनमूल हो जाए। आ, इस प्रकार से प्राप्त संख्या का घनमूल भी आपको क्या करना है, ज्ञात करना। दो सौ छप्पन है बउआ, तो दो सौ छप्पन को यदि आप तोड़ते हैं, दो सौ छप्पन को दो बार में एक सौ अट्ठाईस, दो बार में चौंसठ, फिर आप चाहें तो लगा सकते हैं दो बार में बत्तीस, दो बार में सोलह, दो बार में आपका आठ, दो बार में चार, दो बार में दो, ठीक है जी। तो मतलब हो गया तीन गो दो आया ना बउआ, यानी दो आया तीन बार, फिर दो आया तीन बार, ठीक है जी, फिर दो आया दो बार। मतलब कि यदि हम इसको हटा दें, मतलब दो दूनी चार को हटा दें तो ये संख्या अपने आप क्या हो जाएगा, घनमूल हो जाएगा। तो यदि हम नया घनमूल देखें, क्या देखें, नया घनमूल, चार से यदि हम इसमें भाग दें तो हमारा चौंसठ आता है, और चौंसठ का घनमूल क्या होता है बउआ, चार होता है। कितना होता है, चार होता है। देखिए चार चौका सोलह, सोलह चौके चौसठ, तीन बार दिखाते हैं तो मतलब चार, तो हमारा आंसर हो गया टोटल चार कॉमा चार, ये हमारा सॉरी घनमूल ही ज्ञात करना है। चलिए तो चार हो जाएगा आंसर, क्योंकि इसमें भी चार आया है और इसमें भी चार आया ही है। इसमें देखें इकतीस सौ पच्चीस का देखें बउआ, पाँच बार में छः सौ पच्चीस, पाँच बार में एक सौ पच्चीस, पाँच बार में बउआ पच्चीस, फिर पाँच बार में पाँच। अब देखिए तो पाँच कितना बार आया मर्तबा, पाँच मर्तबा आया है, ठीक है। तो इसको इस प्रकार लिख सकते हैं क्योंकि हमको घनमूल के रूप में लिखना है ना। तो यदि हम यहाँ पे पच्चीस से भाग दे दें तो हमारा वो क्या हो जाएगा, घनमूल हो जाएगा। और यदि यहाँ पे हम क्या है बउआ, चार कॉमा चार ही आंसर दिया हुआ, ठीक है, इसको देख लीजिएगा, बुक देखे होंगे तो अभी हमारा जो आंसर चार कॉमा चार दिया। चलिए इसमें ध्यान देते हैं। तो यदि हम पच्चीस से भाग दें तो नया जो घनमूल हमारा हो जाएगा बउआ, उसमें क्या करेंगे हम इकतीस सौ पच्चीस में यदि पच्चीस से भाग दें तो हमारा यहाँ पर आ जाता है एक सौ पच्चीस। कितना आता है वो एक सौ पच्चीस, जिसका कि यदि आप घनमूल निकालेगा तो पाँच आएगा, क्योंकि पाँच का क्यों एक सौ पच्चीस होता है। तो हमारा टोटल आंसर हो गया पच्चीस कॉमा पाँच ही हमारा आंसर हो गया जी, ठीक है जी। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन को। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन हम यहाँ देखें अस्सी सौ उन्नीस है वो, है ना, अस्सी उन्नीस है। चलिए तो यहाँ पे यदि हम देखें तो इसको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा बउआ, हमको जो है भाग दे के देखना पड़ेगा। तो ग्यारह बार में देखें तो क्या कट रहा है देख लेते हैं। चलिए ग्यारह बार में यदि हम लगाएं तो ग्यारह सत्ते सतहत्तर, ठीक है जी, ग्यारह सत्ते सतहत्तर हो जाएगा, तीन एक दो और नौ, ठीक है जी, ग्यारह हो गया। अब यहाँ पे हम देखें नौ बार में लगाएं तो इक्यासी, फिर नौ बार में लगाएं तो नौ, तो मतलब हम यहाँ पे देख रहे हैं कि नौ तो तीन बार लेकिन ग्यारह एक फालतू आ गया है, तो हमको कितना से भाग देना पड़ेगा बउआ, ग्यारह से भाग देना पड़ेगा। तो नया जो घनमूल बनेगा बउआ, यदि आप यानी अस्सी सौ उन्नीस को यदि ग्यारह से भाग दीजिएगा तो आएगा सात सौ उनतीस, और सात सौ उनतीस किसका घनमूल होता है बउआ, नौ का घनमूल होता है, ठीक है जी। तो हमारा टोटल आंसर हो गया ग्यारह कॉमा नौ, यही हमारा आंसर हो गया जी। चलिए चौदह सौ आठ का देखते हैं बउआ, दो बार में लगाएं तो सात सौ चार, दो बार में तीन सौ बावन, दो बार में एक सौ छिहत्तर, दो बार में अट्ठासी, फिर लगाएं तो दो बार में चौवालीस, दो बार में बाईस, दो बार में ग्यारह। चलिए तो यहाँ पर ध्यान देंगे तो आया है दो तीन बार आया है ना, फिर दो आया तीन बार, फिर आ गया दो गुने ग्यारह। मतलब इसमें देखें तो बाईस जो हमारा है वो फालतू है। और यदि हम नया जो घनमूल देखें या मतलब चौदह सौ आठ में यदि आप बाईस से भाग दीजिएगा तो आपका आ जाएगा कितना, बाईस छः यानी चौंसठ के लगभग आ जाएगा, ठीक है जी। कितना आ जाता है हमारा? चौंसठ आ जाता है। और चौंसठ किसका घनमूल होता है वो? चार का, ठीक है जी। तो हमारा टोटल आंसर हो गया बाईस, तो भाग देंगे चार उसका घनमूल हो गया, है ना जी। चलिए एक सौ बानवे का देखते हैं। वो एक सौ बानवे का यहाँ पर हमने लिखा है, एक सौ बानवे को यदि आप करके देखें, दो बार में छियानवे, दो बार में अड़तालीस, दो बार में चौबीस, दो बार में बारह, दो बार में छः, दो बार में तीन। चलिए एक सौ बानवे का देखें, चलिए तो दो तीन बार आया जी, दो फिर यहाँ पे यहाँ पे भी तीन बार आया जी, और तीन एक फालतू आ गया है, तो मतलब यदि हम तीन से भाग दे दें तो ये संख्या घनमूल हो जाएगी। तो चलिए नया घनमूल देखते हैं, ठीक है जी, नया घनमूल देखते हैं, मतलब एक सौ बानवे में यदि हम तीन से भाग दें तो हमारा चौंसठ आता है, और चौंसठ किस संख्या का घनमूल होता है जी, वो है हमारा चार। तो हमारा टोटल आंसर हो गया तीन कॉमा चार, ये हमारा आंसर हो गया। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर तीन के सभी प्रश्नों का उत्तर। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार को। चलिए क्वेश्चन नंबर चार कहता है अनुमान द्वारा निम्नलिखित घन संख्या का घनमूल ज्ञात किया, अनुमान लगाना है। चलिए तो अनुमान के बहुत सारे नियम हैं बहु, तो इसके लिए आपको अलग से एक वीडियो हम बना देंगे, बट I थोड़ा बहुत अनुमान तो लगा सकते हैं। चलिए लास्ट संख्या दो है, तो सबसे पहले कोशिश करनी है कि कौन सी ऐसी संख्या है जिसका घनमूल जो है लास्ट अंक दो आता है। तो हमको याद कीजिए आठ का घनमूल एक ऐसा है जिसके लास्ट में दो आता है, मतलब इस संख्या का लास्ट अंक आठ होगा, ठीक है जी। पाँच है तो किस संख्या, देखिए किस किस संख्या का घनमूल जो है पाँच हो, हो सकता है। एक का घनमूल देखिए एक होता है बउआ, चार यदि सम संख्या में रहे तो एक संख्या लेंगे, याद रखना है एक संख्या। देखिए देखिए इसमें पाँच अंक है तो इसमें दो संख्या को लेंगे पाँच। किसका घनमूल जो है शुरू संख्या में लास्ट पाँच आता है, पाँच कैसे, पाँच का एक सौ पच्चीस होता है ना, वो नहीं, एक का क्यू और दो का क्यू आठ होता है ना जी, तो इन दोनों के बीच में ही आता है ना पाँच, तो हमको हमेशा छोटी संख्या को लेना है, तो एक का क्यू एक, तो मतलब इसका हो जाएगा अठारह। चौहत्तर जो अठासी, जब बता दी घनमूल विषम संख्या वाला रहे तो दो अंक, लास्ट अंक आठ है, तो किस संख्या का घनमूल लास्ट में आठ आता है बउआ, दो, दो का क्यू आठ आता है, तो लास्ट अंक तो दो फिक्स है। चौंसठ, चौंसठ किसके किसके घनमूल के बीच में आता है, चार का क्यू चौंसठ होता है बउआ, पाँच का क्यू एक सौ पच्चीस होता है, इन दोनों के बीच में आता है तो हमेशा छोटी संख्या मतलब चार, ठीक है जी। इसमें देखिए छः अंक है, मतलब तीन अंक लेना। चलिए हम तो दे सोचे थे कि ऐसे नियम नहीं बताएंगे, लेकिन चलिए एक नियम जान लेते हैं। नियम क्या है बउआ, यदि चार अंक हो तो एक अंक, एक अंक लास्ट वाला, पाँच अंक हो तो दो अंक, जैसे ही छः आ जाए तो तीन अंक, सात होगा तो चार अंक, ऐसे ऐसे करके लास्ट में हम लोग शुरू वाले को देखते हैं। चलिए तो यहाँ पर 421 आया तो 421 किसके किसके बीच में आता है वो सात का क्यू तीन सौ तैंतालीस होता है जी, आठ का क्यू पाँच सौ बारह होता है, तो इन्हीं दोनों की सबसे छोटी संख्या सात है, मतलब सात पाँच किसके लास्ट में आता है, पाँच का क्यू एक सौ पच्चीस यही आता है तो पाँच, ठीक है जी।
चलिए इसमें बउआ छः अंक है तो छः है तो हमारा लेना पड़ेगा हमको तीन अंक, ठीक है जी। लास्ट अंक चार, तो किस संख्या का घनमूल में जो लास्ट अंक चार आता है बउआ, तो वो है चार, ठीक है जी। एक सौ संतावन किसके किसके बीच में आता है बउआ, तो यहाँ पर हो जाएगा पाँच का क्यू एक सौ पच्चीस होता है, छः का क्यू दो सौ सोलह होता है बउआ, तो हमेशा छोटा वाला, तो यहाँ लिखेंगे चौवन, ठीक है। यहाँ देखते हैं हम उनचास सौ तेरह, ठीक है। लास्ट अंक तीन, किस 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 संख्या घनमूल के लास्ट में तीन आता है, सात का क्यू तीन सौ तैंतालीस, लास्ट में तीन आता है जी, तो सात हो जाएगा। उनचास, चार अंक है तो एक अंक लेना पड़ेगा, चार तो एक का क्यू एक होता है वो, दो का क्यू आठ, तो हमेशा छोटी संख्या का प्रीफर करना है तो सत्रह, ठीक है। यहाँ पाँच अंक तो दो अंक लेना पड़ेगा, सात, किस संख्या का लास्ट में सात आता है बउआ, तो वो है तीन, तीन का क्यू सत्ताईस, लास्ट अंक सात, बारह है बउआ दो, किस किस संख्या के बीच में जो है वो बारह आता है, आठ, दो का क्यू आठ होता है, तीन का क्यू सत्ताईस, बहुत ज़्यादा छोटा अंक यानी दो, ठीक है। यहाँ ये है पाँच अंक, दो अंक लेना पड़ेगा, लास्ट आठ है तो दो आ जाएगा जी। और बत्तीस यानी किसके किसके बीच में आता है, तीन का क्यू सत्ताईस होता है, चार का क्यू चौंसठ, बहुत ज़्यादा छोटा वाला तीन, तो बत्तीस हो जाएगा। इस प्रकार क्या है कि आप क्वेश्चन नंबर चार जो है हमने अनुमान से बना लिया। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच को। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे पाँच कहता है निम्नलिखित में से सत्य एवं असत्य को भरिए। कहता है किसी भी विषम संख्या का घन सम संख्या होता है बउआ, बिल्कुल भी क्या है, गलत है, सही नहीं है। कोई भी देखे तो विषम संख्या तीन का क्यू सत्ताईस, वो तो हमेशा विषम संख्या में होगा। कहता है पूर्ण घन दो संख्या पर समाप्त नहीं होता, ये तो बिल्कुल सही है जी। जैसे घन वर्गमूल में पढ़े थे कि किसी संख्या के लास्ट में यदि क्या हो दो शून्य होगा तो उसका वर्गमूल हो जाएगा, तो घनमूल होने के लिए तीन शून्य होना चाहिए, ठीक है जी। याद रखिए यदि किसी संख्या का वर्ग पाँच पर समाप्त होता तो वह संख्या पच्चीस पर समाप्त होगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, मतलब गलत है। कहता है ऐसी ऐसा पूर्ण घन, ऐसा कोई पूर्ण घन नहीं है जो आठ पर समाप्त होता है, ऐसा कोई पूर्ण घन है जो आठ पर समाप्त होता है, वो बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, बिल्कुल गलत है। ऐसा है जैसे दो का क्यू आठ पर समाप्त होता है ना। चलिए कहता है दो अंकों की संख्या का घन तीन अंकों वाली संख्या, दो अंक वाली संख्या का घन जो होता है बउआ वो चार अंक का होता है। जैसे ग्यारह का क्यूब हुआ तेरह सौ इकतीस, देख लीजिए सबसे छोटी हम ले लिए तो ये गलत है। कहता है दो अंक की संख्या के घन में सात से अधिक, बिल्कुल भी सही नहीं है, दो अंक की संख्या का चार ही होगा ना। कहता है एक अंक वाली संख्या घन एक ही है, जैसे एक का क्यूब हुआ एक ही होता है ना, दो का क्यूब आठ, बिल्कुल सही है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर एक से लेके पाँच तक के सभी प्रश्नों का उत्तर। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और पिछली वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।